Hello students, welcome to IGNOU buddy. देखिए, अभी रिसेंटली IGNOU की तरफ से IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर री इवैल्यूएशन से रिलेटेड एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट Notice अपडेट किया गया है, जिसमें आपको बताया गया है कि कैसे री इवैल्यूएशन के और photocopy of answer sheet के जो रूल्स हैं उनको चेंज कर दिया गया है। वैसे तो ये जो Notice है कल ही रिलीज़ कर दिया गया था, लेकिन कल कुछ टेक्निकल डिफ़िकल्टीज़ के कारण ये Notice ओपन नहीं हो रहा था, लेकिन आज दोबारा से ये Notice को IGNOU की वेबसाइट पर पब्लिश किया गया है। तो क्या ये Notice है, इसमें क्या रूल्स चेंज किए गए हैं आपके री इवैल्यूएशन से रिलेटेड, इसी बारे में आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो IGNOU से रिलेटेड हर अपडेट के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो अब बात करते हैं आपके री इवैल्यूएशन के Notice के रिगार्डिंग क्या आपका जो अपडेट है वो क्या है। तो देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हो न्यूज़ एंड अनाउंसमेंट में आपका एक नोटिफिकेशन आपको दिख रहा होगा, नोटिफिकेशन रिगार्डिंग आपका रीवैल्यूएशन और photocopy. तो ये जो नोटिफिकेशन है कल ही रिलीज़ कर दिया गया था, और अगर आपने कल वाली वीडियो देखी है तो मैंने आपको जैसा कि कल बताया था कि ये नोटिफिकेशन हो सकता है आपके जो टाइम पीरियड होता है आपके रिजल्ट के बाद कितने दिन के बाद आप अप्लाई कर सकते हो रीवैल्यूएशन के लिए और photocopy of answer script के लिए। ये जो नोटिफिकेशन है उसी बारे में है, और क्या ये नोटिफिकेशन है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो आप देख सकते हो ये यहाँ पर नोटिफिकेशन आपको दिख जाएगा, और यहाँ पर आपकी जो डेट है और टाइम है वो चेंज की गई है रीवैल्यूएशन के लिए और photocopy of answer script के लिए। तो जो पहले आपकी डेट हुआ करती थी रीवैल्यूएशन अप्लाई करने की, तो आप स्टूडेंट्स जितने भी थे वो 30 दिन के अंदर अंदर रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते थे जब तक उनका रिजल्ट आया है उसके 30 दिन के अंदर अंदर। लेकिन अब जो रिवाइज टाइम पीरियड है वो कर दिया गया है 30 दिन से बढ़ाकर 40 दिन। तो यानी कि आपके रिजल्ट आने के बाद 40 दिन तक आप कभी भी रीवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। और जो photocopy of answer script है उसके लिए पहले आप 45 डेज़ के अंदर अंदर अपने photocopy के लिए अप्लाई कर सकते थे, लेकिन अब आप 30 दिन के अंदर अंदर अप्लाई कर सकते हो। तो ये जो न्यू ऑफिशियल Notice है, यहाँ पर आप रजिस्ट्रार के साइन भी देख सकते हो। ये ऑफिशियल Notice IGNOU की तरफ से अपडेट किया गया है IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो ये जो न्यू रूल चेंज हुए हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हो, रिवाइज्ड है। रीवैल्यूएशन आप 40 दिन के अंदर अंदर कर सकते हो और photocopy के लिए आप अप्लाई 30 दिन के अंदर अंदर कर सकते हो आपके रिजल्ट आने के बाद। तो ये न्यू रूल चेंज IGNOU की तरफ से किया गया है। तो आप इस Notice को डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, या फिर आप ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इस तरह की IGNOU से रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट अपडेट के लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.